प्रतलाम शहर में पत्रकारों के साथ आए दिन कोई न कोई मामला सामने आई जाता है गोशाला रोड पर एक मकान के अंदर गेस सिलेंडर में आग लग गई थी जब इसके परताल के लिए पत्रकारों की टीम गेस एजनसी पर पहुँची तो एजनसी के मालिक ने पत्रकारों से अब अधरता करते हुए जान से मारने के धमकी डेडा ली दरसल मामला यह है कि एक कर्मचारी द्वारा सिलेंडर चेक किया गया बताया गया कि सिलेंडर का वाइसर चेंज कर नया रेगुलेटर और होस पाइप लगाया गया बावज़ इसके एजनसी के कर्मचारीों का कहना था कि सिलेंडर में कोई समस्या नहीं है बलकि गयस सिलेंडर की लिकेजिंग के कारण यह आग रेगुरेटर में लगी थी उसके पशात मीडिया टीम गयस एजनसी पर पहुँची वहाँ के एजनसी मालिक ने अंदर आते ही अभगर व्योहार करते ही गाली गलों से बात की और कर्मचारीों द्वारा पिटवाने और जान से मानने की धमकी दी जब इस बात की मोबाइल में रिकॉर्डिंग करना चाही तो मोबाइल छीन कर धक्का मुक्य करते हुए बोला कि चुप चाप से अब आफिस से बाहर हो जाओ वरना पता भी नहीं चलेगा कि कहां गए हो तुम जिसको लेकर नजदी की धाना मानक चोक पर लिखी तावेदन देकर दंडाटमक कारवाई करने की अपिल की गई रतलाम से राहुल बेरागी की रिपोर्ट अच्छा उसके हम ताम दीमिंग करते हैं तो जली बेर नीचे से यहां से कंटी का वायसर होता है वही से जला है तूरी तरहां से अगर आग फेत रहा था तो आग को सभी जागान से फेत रहा तो पूरा जलना जाहिए था तो आपके तो लगी जली है पहले रहुत जला है और नीचे से जला है तो अप महाँ पर गए तो आप ने तंकी का वाज सर भी चेंज किया इस बारे में आप क्या गए है हमारे तो पूरी सेप्टी के उसाथ भी काम करेंगे अभी हमने हमारे रेड़ुडेटर डाला चेक करा रहा है इसके बाद दुबार अश्यकुल्प की वह उसके लिए तो लिए तो आपकी लिगेश थी है तो फिर वाइसर प्रेंट्स आप देख रहे है हमारा चेनल हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब परें और पास में लगे देल आइकोन को दबाना बिलकुल भी न भूलें